Welcome to the channel RB fantasy seven. इस वीडियो में हम बात करने वाले एनबीए लीग का जो मैच होने वाला है Memphis Grizzlies versus Los Angeles Lakers के बीच में। मेम्फिस ग्रिजल जो है यहाँ पर पॉइंट टेबल पर फोर्थ पोजीशन पर है और सेवन्थ पोजीशन पर है लॉस एंजल लेकर्स। रिसेंटली दोनों मैच मेम्फिस ग्रिजल्स विन के साथ आ रही है। लॉस एंजल लेकर्स जो है यहाँ पर रिसेंटली दो में से लास्ट मैच उन्होंने विन किया है, वो भी बॉटम टीम के अगेंस्ट, और उससे पहले चारों पाँचों मैचेस यहाँ पर ये टीम हार कर आ रही है। उसका बहुत बड़ा रीज़न है डेविस यहाँ पर खेलने रहे और लॉस एंजल लेकर्स का ऑफेंस तो बढ़िया लेकिन डिफेंस काफ़ी वीक है। यही रीज़न है कि यहाँ पर लॉस एंजल लेकर्स अपने रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा मैचेस यहाँ पर लॉस होकर आ रही है। बाकी वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेशन पसंद आती हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर आप हमारे आरबी फैंटेसी का एक फैमिली हिस्सा बन सकते हो। वैसे भी फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर। Telegram चैनल की लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram, Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven और ये कुछ कल के यहाँ पर एनबीए के मैचेस के रिजल्ट है जो आप यहाँ पर Telegram पर चेक कर सकते हो। बाकी बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury updates. सबसे पहले लॉस एंजल लेकर्स, तो लॉस एंजल लेकर्स की तरफ से वेस्टब्रुक आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन पर, और यहाँ से मलिक मंक आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे शूटिंग गार्ड से। लास्ट मैच में जॉन्स ने यहाँ पर स्टार्ट किया था, लेकिन आज के मैच में आपको टी एस टी की जगह पर स्टार्ट करते हुए देख सकते हैं लिब्रॉन जेम्स और कार्मेलो एंथनी, जो कि यहाँ पर इनको भी स्टार्टिंग लाइनअप में ला सकते हैं, लेकिन यहाँ पर बेंच यहाँ पर वीक हो सकता है। यही रीज़न है कि यहाँ पर कार्मेलो एंथनी को यहाँ पर बेंच से खिलवाएंगे, जो कि यहाँ पर रिसेंटली मैचेस में अपनी टीम के लिए यहाँ पर सेंटर, सेंटर से खेल रहे डेविस, और उसी के साथ साथ यहाँ पर हाइवर्ड को चांस नहीं दिया जा रहा है। प्रोबेबल आज के मैच में हाइवर्ड को यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में लाया जाएगा, वो और वो भी किस लिए, आराम के लिए। ये प्लेयर ज़्यादा टाइम खेलता नहीं, डिफेंस के लिए खेलता है, और यहाँ पर फोर्स करेंगे कि यहाँ पर आराम कुछ यहाँ पर पर्सनल फाउल कर दें, उसी रीज़न की वजह से हाइवर्ड के यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में आएंगे। इसलिए यहाँ पर हाइवर्ड का जो यूजेस होगा वो बस यहाँ पर अपने टीम के लिए होगा, बाकी यहाँ पर ज़्यादा टाइम इनको मिलेगा नहीं। लेकिन जीएल में आप इनको प्रिफरेबल कर सकते हो, अनप्रेडिक्टेबल परफॉर्मेंस आए तो फिर इनका टाइम इंक्रीज होगा, अदरवाइज यहाँ पर बहुत कम चांसेस है कि ये आपको यहाँ पर अच्छा खासा टाइम खेलते हुए दिख सकते हैं। वैसे लास्ट मैच का जो परफॉर्मेंस रहा था मलिक मंक बेस्ट रहा था, सबके पास होने वाले इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत नहीं। उसी के साथ साथ लिब्रॉन जेम्स की अगर यहाँ पर बात करूँ तो one of the best pick और यूनिवर्सल एसपी भी देखने को मिलेंगे। वैसे वेस्टब्रुक का भी लास्ट मैच में बेस्ट आया था, ब्रेडली स्टार्टिंग लाइनअप में थे और जॉन्स स्टार्टिंग लाइनअप में थे, तो उन दो दोनों की जगह पर आपको आज के मैच में टीएसटी और हैवर्ड यहाँ पर स्टार्ट करते हुए दिख सकते हैं। अगर यहाँ पर दोनों में से कोई एक स्टार्ट नहीं करता तो फिर यहाँ पर ये दोनों आप स्टार्टिंग लाइनअप में लेकर आ सकते हैं, ब्रेडली और उसी के साथ साथ यहाँ पर ये स्टार्टिंग लाइनअप में लेकर आ सकते हैं जॉन्स को। जॉन्स को लास्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा चांसेस दिए गए दिए जा रहे थे, लेकिन यहाँ पर पर्सनल फाउल इन्होंने बहुत ज़्यादा कर दिए थे, फाइव पर्सनल फाउल कर दिए थे, फिर भी यहाँ पर इनको जो टाइम मिला था काफ़ी बढ़िया मिला था और फील्ड गोल से शॉट्स अटेम्प्ट परसेंटेज भी इनका काफ़ी ज़्यादा था। अगर क्रेडिट्स और ऑप्शंस में अगर बात करूँ स्टार्टिंग लाइनअप में आते हो तो काफ़ी बढ़िया पिक वैसे भी आपको मिल जाएंगे। तो ये स्टार्टिंग लाइनअप का performance T S T recently matches में काफ़ी वीक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आ रहा है और आज का जो मैच होने वाला है आ, वो उस डिफेंस के सामने खेलने वाले जिस टीम का डिफेंस उनका अपोनेंट का जो प्लेयर रहने वाला है एंडरसन, उनका डिफेंस काफ़ी बढ़िया है। मेम्फिस ग्रिजल्स में सबसे बेस्ट डिफेंस डिफेंसिव प्लेयर जो है तो वो है एंडरसन, और एंडरसन के सामने यहाँ पर टी एस टी होंगे। अगर यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तो इतना यहाँ पर ईजी होने वाला नहीं है। फिलहाल यहाँ पर टी एस टी को यहाँ पर मैं रिकमेंडेड करूँगा जी एल के लिए स्मॉल लीग के अकॉर्डिंग। हमारे लिए मलिक मंक इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है वेस्टब्रुक और इंपॉर्टेंट है लिब्रॉन जेम्स। तो ये तीनों प्लेयर जो है स्टार्टिंग लाइन से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी टी एस टी को जी एल में ट्राई करना काफ़ी बढ़िया पिक है। डबल डबल अगर यहाँ पर इनके कनेक्ट हो गए तो फिर इनकी स्पीड अलग लेवल की इनके इनकी तरफ स्पीड है, लेकिन कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा यहाँ पर डाउन है। और हाइवर्ड को वैसे भी यहाँ पर रिकमेंडेड करूँगा जीएल में, आप इन्हें जीएल में ट्राई कर सकते हो। अगर यहाँ से बात करूँगा इनकी तरफ से बेंच प्लेयर, तो बेंच प्लेयर से यहाँ पर कार्मेलो एंथोनी सबसे बेस्ट टाइम यहाँ पर दिया जाता है। जॉन्स को टाइम दिया जा सकता है बेंच से। अदर जो प्लेयर है तो अदर कुछ खास यहाँ पर प्लेयर ने जो इनको लास्ट मैच में टाइम दिया गया था वो दिया गया था टी एस टी, उसके साथ साथ कार्मेलो एंथोनी और कोलिंस को टाइम दिया गया था। अगर यहाँ पर टी एस टी स्टार्ट करते तो फिर जॉन्स और ब्रेडली इन दोनों के यहाँ पर बेंच से टाइम देंगे, जिसमें से यहाँ पर जॉन्स को सबसे ज़्यादा चांसेस है कि सबसे ज़्यादा टाइम यहाँ पर मिलना मिल सकता है। बाकी यहाँ पर कार्मेलो एंथोनी बेंच से खेलेंगे और सबसे बेस्ट टाइम खेलेंगे। और रिसेंटली दोनों मैचेस में ड्रीम इलेवन यहाँ पर ड्रीम इलेवन में अगर यहाँ पर कंपेरिजन करें तो फोर्टी फोर्टी प्लस यहाँ पर ड्रीम इलेवन पॉइंट इन्होंने रिसेंटली दोनों मैचेस में थे। तो आज के मैच के लिए थोड़े से इंपॉर्टेंट रिसेंटली मैचेस का परफॉर्मेंस देखकर वैसे भी टाइम इनका इंक्रीज हुआ है। ऑफेंसिवली थ्री पॉइंटर शूटर है, रिबाउंड और सेंटर से खेल रहे तो लास्ट मैच में इनकी तरफ से ब्लॉक भी बढ़िया आए थे। बात करेंगे मेम्फिस की तरफ से तो मोरेंट यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। बेन का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। वो क्यों रहेगा? क्योंकि यहाँ पर कॉन्चर ऑलरेडी यहाँ पर लास्ट मैच इन्होंने डिफेंस बढ़िया किया थी रिसेंटली दोनों मैचेस में, वो यहाँ पर खेलने रहे। एंडरसन यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में आएंगे, ब्रुक्स यहाँ पर खेलने रहे। तो ब्रुक्स और उसी के साथ साथ यहाँ पर दोनों प्लेयर आउट होने की वजह से यहाँ पर बेन और मोरेंट ये जो दोनों प्लेयर स्मॉल लीग के अकॉर्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है जीएल के लिए। लेकिन यहाँ पर स्मॉल लीग में मुझे नहीं लगता कोई भी इनको मिस करना चाहेगा। लास्ट मैच में बेन को बहुत ज़्यादा लोगों ने यहाँ पर ड्रॉप किया गया था, लेकिन बेन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब जब यहाँ पर ब्रुक्स आउट हुए तब तब बेन का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है। तो बेन हमारे लिए स्मॉल लीग के अकॉर्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंडरसन जो कि आपको आज के मैच में स्टार्ट करते हुए दिख सकते हैं। जेरिंग जैक्सन का लास्ट मैच इतना बढ़िया नहीं था, लेकिन आज का मैच ये प्लेयर का परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक अच्छा खासा आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर अपोनेंट जो टीम है लॉस एंजल लेकर्स, उनका यहाँ पर फ्रंट कोर्ट डिफेंस इतना अच्छा नहीं है। बाकी बैक कोर्ट ठीक ठाक है, लेकिन फ्रंट कोर्ट डिफेंस इतना अच्छा खासा नहीं। अगर हाँ हाइवर्ड आ जाते स्टार्टिंग लाइनअप में तो फिर थोड़ी सी दिक्कतें कर सकते हैं, लेकिन अदर यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप के साथ खेलते हैं तो उतना बेटर यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप नहीं। वैसे एडम भी यहाँ पर स्मॉल लीग के अकॉर्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर कर रहे हैं क्रेडिट की वजह से। तो इस प्लेयर को आप लेकर जा सकते हो, थोड़ा सा रिस्क लेकर आप अपने जीएल टीम में और स्मॉल लीग में भी अगर रिस्क लेना पसंद करते हो तो डेफिनेटली आप इनको ट्राई कर सकते हो। वैसे मेम्फिस ग्रिजल्स ने जो लास्ट मैच यहाँ पर विन किया था अगेंस्ट यहाँ पर फोनिक्स सुन, जो यहाँ पर अभी फिलहाल यहाँ पर पॉइंट टेबल पर सेकंड पोजीशन पर है और उस टीम को यहाँ पर हरा कर आ रही है। वैसे यहाँ पर लिकर ने जो मैच किया था वो यहाँ पर सबसे पॉइंट टेबल पर सबसे बॉटम वाली टीम थी, उसे यहाँ पर ही हरा कर आ रही है। लेकिन मेम्फिस ग्रिजल्स स्ट्रॉन्ग टीम को हरा कर आ रहे हैं। आपको पता है फोनिक्स किस लेवल की टीम है, सबसे बेस्ट ऑफेंस और डिफेंस इस टीम के पास है।
वैसे लास्ट मैच में बेन का बेस्ट आया था, बेस्ट आया था यहाँ पर कॉन्चर का, जो कि यहाँ पर डिफेंसिवली काफ़ी बढ़िया और खास कर कर इन्होंने ऑफेंसिवली रिबाउंड काफ़ी ज़्यादा कलेक्ट किए थे, लेकिन आज के मैच में खेल नहीं रहे। मोराट जो कि यहाँ पर इस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट पिक, ऑलराउंडर परफॉर्मेंस और डबल डबल यहाँ पर काफ़ी इजीली यहाँ पर ये शूट कर लेते हैं। वैसे फील्ड गोल से लास्ट मैच में सबसे ज़्यादा शॉट्स इन्होंने अटेम्प्ट भी किए थे और बेस्ट यहाँ पर मैं मैं रिकमेंडेड करूँगा आप इन्हें एस पी बना सकते हो रिस्क लेकर, और आप चाहो तो आप इन्हें पी पी भी बना सकते हो। वैसे एडम का भी लास्ट मैच में बेस्ट आया था, आज के मैच में भी बेस्ट आ सकता है क्योंकि अपोनेंट टीम के पास इतना बेस्ट यहाँ पर डिफेंस नहीं फ्रंट कोर्ट का। जेरिंग जैक्सन इनको भी यहाँ पर इंपॉर्टेंस दे सकते हो। लास्ट मैच में इन्होंने फाउल ट्रबल बहुत ज़्यादा किया था, लेकिन ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस इन्होंने भी कई मैचेस में यहाँ से दिया है। तो बाकी इस टीम के साथ अगर स्मॉल लीग के अकॉर्डिंग अगर यहाँ से बात करूँ तो मोरेंट और बेन ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है जो कि आपके हंड्रेड परसेंट अपोनेंट के पास रह सकते हैं। एंडरसन इनको यहाँ पर पिक कर सकते हो। जेरिंग जैक्सन जीएल के लिए पंट पिक, स्मॉल लीग के लिए भी पंट पिक और आडम इनको भी यहाँ पर मैं स्मॉल लीग में रिकमेंडेड करूँगा। लास्ट मैच काफ़ी ज़्यादा टाइम इनको मिला था, आज के मैच में भी प्रोबेबली अच्छा खासा टाइम मिलेगा। लास्ट मैच यहाँ पर डिफेंस के सामने अच्छा खेले थे। अभी यहाँ पर जो चेंजेस हुए, कोंचर आज का मैच आउट है, यानी कोंचर यहाँ पर नहीं खेल रहे तो यहाँ पर आपको एंडरसन स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिलेंगे। अगर यहाँ पर एंडरसन स्टार्टिंग लाइनअप में आते तो यहाँ पर प्रोबेबली आपको आज के मैच में टिली का टाइम काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इंप्रूव होता हुआ दिखेगा। ये प्लेयर आपको अच्छा खासा टाइम खेलता हुआ दिखेगा। वैसे लास्ट मैच में भी काफ़ी बढ़िया टाइम यहाँ पर सॉरी फाइव मिनट खेले थे, जिसमें से यहाँ पर दो स्टील और एक असिस्ट इनकी तरफ से आए थे, लेकिन आज के मैच में इससे ज़्यादा टाइम इनको मिलेगा, प्रोबेबली टेन प्लस मिनट ये प्लेयर आपको खेलते हुए दिखेगा। बाकी यहाँ पर जॉन्स का बेस्ट आया था, बेस्ट आया था। वैसे भी टिली का जो कि यहाँ पर बैकअप सेंटर खेलते हैं, जो कि एडम के यहाँ पर जगह पर जब जब यहाँ पर एडम बेंच पर होंगे तब तब यहाँ पर टिली आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखेंगे। एंडरसन जो कि यहाँ पर फॉरवर्ड से बेंच से खेल रहे थे, ये स्टार्टिंग लाइनअप में आपको खेलते हुए देखेंगे। अगर ये स्टार्टिंग लाइनअप से खेलते थे जो फॉरवर्ड का टाइम है वो यहाँ पर टिलमन को यहाँ पर आपको देता हुआ यहाँ पर देखेंगे। तो टिली थोड़े से यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। टिलमन को लास्ट मैच में इतना बेस्ट टाइम नहीं मिला, लेकिन टिली को अच्छा खासा टाइम मिला है, तो टिली को आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। वैसे जो यहाँ पर हेड टू हेड मैच हुआ है इस सीज़न में लगभग यहाँ पर एक महीने पहले, तो वहाँ पर जो परफॉर्मेंस आया था टिलमन का परफॉर्मेंस, उसी के साथ साथ टिली दोनों को टाइम बेस्ट मिला था। कौन यहाँ पर खेल रहे थे बेंच प्लेयर, लेकिन आज का मैच में अवेलेबल नहीं। लेकिन जेरिंग जैक्सन इंपॉर्टेंट क्यों है, हेड टू हेड मैचेस का परफॉर्मेंस आप यहाँ पर देख सकते हो अलग लेवल का। इस समय यहाँ पर एडम यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में आए थे, रिबाउंड से अच्छे खासे पॉइंट उन्होंने कलेक्ट किए थे। बेन का वैसे भी बेस्ट आया था और इस मैच में वैसे भी मोरेंट नहीं थे, फिर भी यहाँ पर ये मैच यहाँ पर वन साइडेडली यहाँ पर मेम्फिस ग्रिजल्स ने विन किया था। तो आज के मैच में भी यहाँ पर मेम्फिस ग्रिजल जो थे यहाँ पर थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है। अगर ऐसे बात करूँगा ड्रीम इलेवन टीम, तो ड्रीम इलेवन टीम के लिए हमारे लिए यहाँ पर मोरेंट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है यहाँ से लिब्रॉन जेम्स। और अदर यहाँ पर ऑप्शंस की अगर बात करूँ तो यहाँ पर आलम आपके पास अवेलेबल है। टिली को काफ़ी ज़्यादा टाइम मिलने के चांसेस है, तो आप इन्हें भी यहाँ पर प्रीफरेबल कर सकते हो। ये दोनों को आप अपने टीम में लेकर जा सकते हो। कार्लोमान तो ने रिसेंटली मैचेस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस, वैसे मलिक मंक इंपॉर्टेंट है, डिएंड्री बेन इंपॉर्टेंट है। अभी बचते फिफ्टीन क्रेडिट, और फिफ्टीन क्रेडिट में अगर आप यहाँ पर चाहो तो आडम को ड्रॉप कर कर आप यहाँ पर वेस्ट ब्रुक को यहाँ पर पिक कर सकते हो। अगर वेस्ट ब्रुक को अगर यहाँ से आप पिक करते हो तो आपके पास अदर जो ऑप्शंस आ जाएंगे। हैवर्ड अगर स्टार्टिंग लाइनअप में आ जाते हैं तो इन्हें यहाँ पर पिक कर सकते हो, या फिर टिलमन का काफ़ी बढ़िया ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, इन्हें यहाँ से आप पिक कर सकते हो। तो ये थोड़ी सी यहाँ पर कॉमन टीम हो जाएंगी इस कॉम्बिनेशन के साथ। मुझे लगता है थोड़ी सी यहाँ पर एक कॉमन टीम और यहाँ पर थोड़े से कुछ चेंजेस हो सकते हैं। जॉन्स अगर स्टार्ट करते हैं तो जॉन्स को आप यहाँ पर पिक कर सकते हो। अदर इतने बेस्ट पिक यहाँ से मुझे लग नहीं रहे, यही जो प्लेयर है तो यही थोड़े से यहाँ पर बेटर है। हाइवर स्टार्टिंग लाइनअप में आ सकते हो तो रिस्क लेकर इन्हें प्रेफर कर सकते हो, लेकिन हाइवर को ज़्यादा टाइम मिलेगा नहीं। उनकी जगह कार्लो एंथोनी आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे। अगर आपको रिस्क लेना पसंद है तो वेस्ट ब्रुक का हेड टू हेड मैच बिल्कुल भी बढ़िया रहा नहीं था, टोटली फ्लॉप रहे थे। वैसे यहाँ पर हेड टू हेड मैच का परफॉर्मेंस भी यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। जो लास्ट मंथ में यहाँ पर मैच हुआ था तो वेस्ट ब्रुक टोटली फ्लॉप रहे थे। वैसे यहाँ पर डेविस भी खेल रहे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंस वेस्ट ब्रुक को नहीं थी उस मैचेस में, लेकिन आज के मैच में डेविस नहीं खेल रहे, थोड़ी सी इंपॉर्टेंस रहेंगी। Nine point six rebound seven assist और एक यहाँ पर इनके तरफ से ब्लॉक आया था हेड टू हेड मैचेस में। तो थोड़ा सा रिस्क लेकर आप यहाँ पर वेस्ट ब्रुक को अगर ड्रॉप करने के यहाँ पर चांस ले सकते हो तो इन्हें यहाँ पर आप ड्रॉप कर सकते हो। अगर यहाँ पर उन्हें ड्रॉप कर देते हो तो आपको यहाँ पर जेरिंग जैक्सन मिल जाएंगे जो कि हेड टू हेड मैचेस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस और एडम आपको मिल जाएंगे। और लास्ट मैच में टिली को अच्छा खासा टाइम मिला था, प्रोबेबली आज के मैच में भी बेस्ट टाइम मिलने के चांसेस है। तो इस कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो, मेम्फिस के साथ यहाँ पर हेवीली आप यहाँ से जा सकते हो। और इस कॉम्बिनेशन के साथ एस पी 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 के बारे में अगर यहाँ पर बताऊँ तो नो डाउट यहाँ पर LeBron James universal S P और यूनिवर्सल पी पी यहाँ पर मोरेंट हो सकते हैं। अगर आप यहाँ पर वेस्ट ब्रुक को पिक करें तो उन्हें भी आप यहाँ पर पी पी बना सकते हो, लेकिन प्रोबेबली मुझे लगता है ये मेरी यहाँ पर फाइनल टीम हो सकती है, इस टीम के साथ मैं जा सकता हूँ। जो वेस्ट ब्रुक वाला कॉम्बिनेशन रहेगा वो यहाँ पर कॉमन रहेगा और इस इस कॉम्बिनेशन के साथ थोड़ा सा क्लैश भी आपको देखने को मिलेगा। तो क्लैश अवॉइड करने के लिए और ये कॉम्बिनेशन काफ़ी बढ़िया रहा है लग रहा है। वैसे भी यहाँ पर आराम इंपॉर्टेंट है इंपॉर्टेंट है जेरिन जैक्सन। फ्रंट कोर्ट यहाँ पर जो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकर्स का, यही रीज़न है कि यहाँ पर मैं ये दोनों यहाँ पर फ्रंट कोर्ट के जो प्लेयर है इन्हें यहाँ पर पिक करो। ये भी काफ़ी यहाँ पर बकेट्स के क्लोजली खेलते हैं जेरिन जैक्सन और वैसे एडम तो यहाँ पर सेंटर के प्लेयर है, ये तो ऑलरेडी क्लोज यहाँ पर बकेट्स खेल रहे थे। तो फ्रंट कोर्ट में दोनों प्लेयर आपको खेलते देखेंगे, यही रीज़न है दोनों के यहाँ पर मैं पिक कर रहा हूँ। आप अगर यहाँ पर चाहो तो यहाँ पर जो सेकंड कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया था इससे पहला वाला उसके साथ जा सकते हो, लेकिन प्रोबेबली ये मेरी फाइनल टीम रहेंगी। और इस टीम के साथ मेरे जो एस पी रहेंगे वो ले वो रहेंगे लिब्रॉन जेम्स मेरे एस पी रहेंगे और पीपी रहेंगे मोरेंट। रिस्क लेना पसंद करते हो तो एस पी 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 आप यहाँ से रोटेट कर सकते हो, लेकिन प्रोबेबली यहाँ पर मैं सेफ चला जाऊँगा मोरेंट के साथ यहाँ पर पीपी और एस पी यहाँ पर लिब्रॉन जेम्स और लिब्रॉन जेम्स का हेड टू हेड मैच भी काफ़ी बढ़िया रहा था। तो यही मेरा यहाँ पर कॉम्बिनेशन हो सकता है। टीम सेव कर कर रखना, अगर यही फाइनल टीम रही तो फाइनल टीम Telegram पर आएंगी नहीं, इस टीम कॉम्बिनेशन के साथ आप जा सकते हो। तो होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा, उसके साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ Telegram चैनल पर।